हीछ हेड्यरास में वबकी टूट्रेक्ज है वेलकम टू मय נल से लिज़ में टूटोरिया आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई आई हूं फ्यिजिक्स ऑननक्ष का स्लेबस यह यह एं बीज़ी पार्ट वण फ्यिजिक्स ऑननक्ष का स्लेबस physics honors में जैसे आप लोग जानते हैं कि part 1 में पढ़नी है दो paper paper 1 और paper 2 ठीक है paper 1 और paper 2 तो अभी मैं चर्चा करूंगी paper 1 के बारे में सबसे पहले मैं बता दूँ कि इसमें 2 paper होते है paper 1 और paper 2 paper 1 में 75 marks के exams होते हैं ये theory paper है और 25 marks के practical paper फिर paper 2 में भी 75 marks के paper 2 होता है theory paper है और 25 marks के practical यानि के total 50 marks के practical paper होते हैं ठीक है तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बाकी आप यहां पढ़ सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं जैसे 3 hours time मिलता है time है तो इसमें total 12 questions पूछे जाते हैं 12 questions पूछे जाते हैं इसलिए हम थोड़ा निशी आ जाते हैं इन में से 6 questions का answer आपको करना है तो जिसमें इसमें group 3 group में बाटा गया है paper 1 को 3 group में बाटा गया है group A, group B और group C तो group A से 1 question करना है group B से 4 question का answer करना है और group C से 1 question यानि total कितना करना है 6 question का answer आपको देना है तो आप देख लिजे जैसे physics honors paper 1 है कि चलिए group A, group A में special theory of relativity दो questions यानि दिये जाएंगे आपको दो questions करना है एक questions पढ़ लिजे यहां देख लिजे आपको यदि मैं परपढ़ के एक टोपिक के बारे में बताओ तो वीडियो लंबा जाएगा चलिए मैं चाहती हूँ कि आप खुद पढ़ लिजे मैं थोड़ टाइम तो आपको दे ही रही हूँ ग्रूप B मेकानिक्स और पोपर्टी जोफ मैटर चलिए इनर्शियल फ्रेम फ्रेंश और नन इनर्शियल फ्रेम लिजे आपको देख सकते हैं जर्नलाजेशन कोडिनेट्स ग्रूप B है ग्रूप B का ये ग्रेविटेशनल पोटेंशियल केपलर लॉवी पढ़ना है इसमें ठीक है इलास्टिसिटी और इलास्टिक्स कंस्टेंट्स बेंडिंग बीम्स ओके शर्फेस टेंशन ये सारे चैप्टर्स हैं पर्फेक्ट फ्लर्स विस्कोसिटी लिक्वीड्स अभी आपने देखा देख लिएजे ग्रूप A और ग्रूप B अब आप लोग देखेंगे ग्रूप C वेवस एंड वाइब्रेशन ग्रूप C में भी दो कोशन दिया जाएगा आपको एक कोशन का आंसर करना है डिफ्रेंशियल एक्वेशन ऑफ वेर फ्री डैंप्ड आपके आपने देख लिया यह ग्रूप B से ही है इंटेंसिटी ओके हो गया ग्रूप B अब हम आते हैं पेपर 2 यानि बीएसी पार्ट वन का पेपर आपने पेपर वन देख लिया अब यह है बीएसी पार्ट फिजिक्स ऑनर्स का पेपर 2 इसमें भी 12 कोशन पूछे जाएंगे इसमें 6 का आंसर करना है 2 फ्रों ग्रूप A यानि उसमें ओन कोशन का आंसर करना है इसमें ग्रूप A से 2 कोशन का आंसर करना है यानी कि इसमें दो ही ग्रूप है, देख लिजे, 75 marks का एक थिउरी पेपर है और 25 marks का practical पेपर, मैं practical के बारे में बताऊंगे कि आपके कौन-कौन से practical आपको बनाने है, तो ग्रूप A, ग्रूप A में है heat, इसमें से 4 questions पुछे जाएंगे जिसमें से आपको 2 का answer करना है, देख मेना linear flow of heart heat in mental rod देख लिए ग्रूप A में heat पढ़ना है में topics है उसमा ग्रूप B thermodynamics इसमें 8 question दिये जाएंगे thermodynamics से और आपको चार का answer करना है देख लिजी यह एक chapter है नेमिक थर्मो डाइनमिक description of phase transition पढ़ लिजी आप लो जूल ब्लैक बोड़ी रेडियेशन कीख ओफ लॉस स्टेफन्स लॉस के आप देख लिजी ग्रूप B इस तरह आपने देखा पेपर टू का ग्रूप A यह syllabus है और यह है ग्रूप B कि आप इसे copy पर्वी लिख सकते हैं अलग त्यार कर सकते हैं अब आए प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल आपको पहले बता दो कि यह चे आवर्स लिखा हुआ यह निए छे आवर्स का प्रैक्टिकल होता नहीं है आप देख लिजेगा आप एक जाम्स में जैसे बोला जाएगा वैसे आप ंएब किचिएगा है च्बकीश van फेप्टिम्रा कितन देन ना इन च्वुए है रिकोर्श अभूर्ण यह फॉलोविंग एक्सप्रीमेंट एप09 में में बनाते न है तोटल इतने इंक्लूड किए गए हैं फर्स जेकेंड थर्ड लेस्टिक से आया है रिजिटी इमोमेंट अफ इनर्सी इस तेंशन सर्फेस तेंशन तर्फेस तेंशन सो बबल्स विस्कोसिटी अफ वाटर होगे टोटल नाइं परिक्टिकल दिये गए हैं ठीक है आप हमें ज तो कैसा लगा और किसी तरह की कोई परिशानी हो हमें कमेंट सेक्षन के माध्यम से बताएं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए जिए अपने दोस्तों के बीच अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ल